Hello dear students, मैं doctor Rajesh Kumar, lecturer in English, G triple S Haiderwala, block Tohana, district Fatehabad, अपने प्रयास आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। पिछले वीडियोज में हमने मोमेंट्स नाइन्थ क्लास बुक से The Lost Child, जो कि मुल्क राज आनंद जी द्वारा लिखा गया था, इसका टेक्सचुअल कंटेंट्स हमने पूरा किया था। मैं आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा। मेरा अगला प्रयास इसी बुक का दूसरा चैप्टर है, जिसका शीर्षक है The Adventures of Toto. ये चैप्टर रस्किन बॉन्ड द्वारा लिखा गया है। रस्किन बॉन्ड एक प्रसिद्ध कहानी लेखक हैं जो विश्वविख्यात हैं। Due to the lockdown of COVID-19, as you know, it's a basic problem to find the hard copies of books. My special efforts are particularly for providing better understanding of text. तो मैं आपके सामने इसका टेक्सचुअल कंटेंट पेश करने जा रहा हूँ। आप इसको ध्यान से समझिए, देखिए और मेन मेन पॉइंट्स अपनी कॉपी में लिखिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप अगले पार्ट्स को आसानी से प्राप्त कर सकें। ज़्यादा से ज़्यादा इसका फ़ायदा उठाइए, अपनी तैयारी को बरकरार रखिए और पूरी लगन और मेहनत से अपने अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पे क्वेश्चंस और आंसर तैयार कीजिए। तो आइए शुरुआत करते हैं बच्चों, लेट्स बिगिन। तो देखिए, have you ever had a baby monkey as a pet? क्या आपने कभी एक पेट बेबी मंकी को कभी रखा हुआ है? क्या आपने किसी बेबी मंकी को पालतू बनाया है, पेट बनाया है? Toto is a baby monkey. Toto एक बेबी मंकी है।
मीन्स बंदर का बच्चा। Let's find out whether he is mischievous or docile. आओ पता लगाएं क्या वो शैतान है या शरीफ है, सॉफ्ट है, डोसाइल, सबमिसिव है। तो आइए देखते हैं क्या होता है स्टोरी में। Let's begin. Grandfather bought Toto from a tonga driver for the sum of five rupees. दादाजी ने टोटो को एक टांगा ड्राइवर से पाँच रुपए में ख़रीदा था। तो यहाँ पे सबसे पहले देखिए बच्चों, ब्रिंग की सेकंड फॉर्म ब्रॉट, यहाँ पे वर्ब की दूसरी फॉर्म का प्रयोग हुआ है। It means ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। Grandfather bought Toto from a tonga driver for the sum of five rupees. यहाँ पे एक क्वेश्चन का आंसर भी बन गया आपका। यहाँ ये क्वेश्चन का आंसर आप दे सकते हो, नीचे टेक्स्ट में क्वेश्चन आएगा, उसका आंसर यहाँ से आप पिक कर सकते हो कि कितने रुपए में दादाजी ने टोंगा ड्राइवर से टोटो को ख़रीदा था। यहाँ पे आंसर आप लिख दोगे, grandfather bought Toto from a tonga driver for the sum of five rupees. Five rupees में ख़रीदा था। तो ये आपका आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट देखिए, the tonga driver used to keep the little red monkey tied to a feeding trough and the monkey looked so out of place there that grandfather decided he would add the little fellow to his private zoo. Tonga driver उसको फीडिंग ट्रफ से बांधे रखता था। अब देखिए फीडिंग ट्रफ क्या है, उस छोटे से रेड मंकी को कहाँ बांधे रखता था? फीडिंग ट्रफ ट्रफ से। अब एक क्वेश्चन का आंसर और बन गया कि टांगा ड्राइवर कैसे उसको रखता था। टांगा ड्राइवर उसे एक, एक फीडिंग ट्रफ से बांधे रखता था। फीडिंग ट्रफ होता क्या है? Long narrow container in which food contained. भोजन या चारा रखने का कोई कंटेनर होता है, तो उस कंटेनर से टांगा ड्राइवर उसको बांधे रखता था। यहाँ पे यूज टू मॉडल का प्रयोग हुआ है, मॉडल में से यूज टू। नेक्स्ट देखिए, and the monkey looked so out of place there that grandfather decided he would add the little fellow to his private zoo.
दादाजी ने मंकी को उस जगह देखा और वहाँ पे दादाजी के मन में आया, ये दादाजी ने ये फैसला किया, वो उस लिटिल मंकी को अपने निजी चिड़ियाघर में दूसरे जानवरों के साथ ले जाके रखेगा। यहाँ पे फिर वुड मॉडल का प्रयोग हुआ है, विल का past would. Toto was a pretty monkey. Toto एक सुंदर मंकी था। प्रीटी, प्रीटी मीन्स ब्यूटीफुल। कई बच्चे यहाँ स्पेल को गलत कर देते हैं, P R E T Y लिख देते हैं। ये नोटिस में ले आइए, यहाँ प्रीटी की स्पेल क्या होगी, P R E double T Y, pretty. तो टोटो एक सुंदर मंकी था। His bright eyes sparked with mischief beneath deep set eyebrows and his teeth which were a pearly white were very often displayed in a smile that frightened the life out of elderly Anglo-Indian ladies. उस टोटो की आँखें चमकीली थी। चमकती किसके साथ थी? स्पार्क, स्पार्क में चमक, शैतानी के साथ। उसकी जो गहरी गहरी आईब्रोज होती थी उनके नीचे यहाँ पे बिनीथ प्रेपोजिशन का प्रयोग हुआ है। बिनीथ प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशन में से बिनीथ। तो गहरी आईब्रोज के नीचे उसकी शैतानी आँखें चमकती थी और उसके दांत जो कि मोती की तरह सफ़ेद होते थे, पर्ली वाइट, जैसे मोती चमकते हैं ना ऐसे। Were very often displayed in a smile, हमेशा वो अक्सर बहुत ही मुस्कुराहट में डिस्प्ले होते थे, दिखाई देते थे। दैट फ्राइटेंड, फ्राइटेंड मीन्स भयभीत करना, जो भयभीत कर देते थे किनको, बड़ी एंग्लो इंडियन लेडीज को। यहाँ देखिए बच्चों, एंग्लो इंडियन, एंग्लो इंडियन क्या होता है? One who is born of an Indian father और फॉरेन मदर, जैसे कि फादर इंडिया से और मदर किसी और देश से, उसको एंग्लो इंडियन बोलते हैं। But his hands looked Dried up as though they had been pickled in the sun for many years. लेकिन उसके जो हाथ थे, हाथ, उसके हाथ सूखे हुए प्रतीत होते थे। ऐसा लगता था जैसे कि वो सूर्य की धूप में सूख कर पिकल जैसे बन गए हों, जैसे सूख के ना मुरब्बे की तरह बहुत ही वर्षों से जैसे वो झुलस गए हों। तो यहाँ पे देखिए लुक्ड वर्ड, लुक्ड का प्रोनाउंसिएशन जानिए। According to British issued pronunciation looked बोला जाता है इसको, लुक्ड। ईडी साउंड टे साउंड में ट्रांसफॉर्म हो जाती है, लेकिन ट्रेडिशनल पॉइंट ऑफ व्यू से हम जो परंपरागत तरीका है उसमें हम लुक्ड बोलते हैं। तो बीआरपी के अकॉर्डिंग ये लुक्ड होता है। सो नेक्स्ट देखिए, yet his fingers were quiet and wicked. फिर भी उसकी उंगलियां तेज चलने वाली होती थी और दुष्टता भरी होती थी। एंड his tell, और उसकी पूंछ, while adding to his good looks. Grandfather believed a tail would add to anyone's good looks, also served as a third hand. तो यहाँ देखिए, फिर भी उसकी उंगलियां तेज चलती थी और बड़ी दुष्टता भरी होती थी, और उसकी पूंछ जबकि उसकी सुंदरता में और चांद चांद लगा देती थी, मतलब उसकी सुंदरता को और बढ़ाती थी, चार चांद लगाती थी। दादाजी उस पूंछ को देख के ये यकीन करते थे कि पूंछ किसी की भी शान होती है, उसके रंग रूप को सुशोभित करती है, उसकी लुक को अच्छा बनाती है। Also served as a third hand, उस, उसको एक तीसरे हाथ के रूप में सर्व करती है। मतलब एक बंदर की पूंछ उसका तीसरा हाथ होती है। तो क्वेश्चन में आएगा टेल को क्या बोला गया है? टेल को tail served as a third hand. He could use it to hang from a branch and it was capable of scooping up any delicacy that might be out of reach of his hands. यहाँ पे कैन का पास्ट could.